आज जो है हम लोग पढ़ने वाले हैं vaidik sabhyata, ठीक है। देखो पता होगा कि क्लास के स्टार्टिंग में हम लोगों ने जो है हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ा था और ये भी पढ़ा था हड़प्पा सभ्यता जो है भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता है, ना बल्कि भारत की परंतु विश्व के चार प्रमुख सभ्यताओं में से प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है, जिसके अंतर्गत हम लोग पढ़े थे मिस्र की सभ्यता, नील की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता। इन चार सभ्यताओं में से एक था, ठीक है, विश्व की चार प्रमुख सभ्यताओं में से हड़प्पा सभ्यता। हालांकि जब तक हम लोगों को हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी प्राप्त नहीं हुआ था तब हम लोग जो है vaidik sabhyata को ही सबसे प्राचीनतम सभ्यता मानते थे। जब हड़प्पा सभ्यता का खोज हो गया तो ज्ञात हुआ कि vaidik sabhyata से भी प्राचीनतम एक सभ्यता है जो सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से प्रचलित हुआ, ठीक है। vaidik sabhyata से बेसिक सब पॉइंट्स को लिखा गया है, इसका पृष्ठभूमि जानेंगे, vaidik sabhyata का विकास कैसे हुआ। उसके बाद हम लोग जानने की कोशिश करेंगे इनका स्रोत क्या है, यानी कि vaidik sabhyata का जो हम अध्ययन करते हैं उनके लिए क्या अवेलेबल स्रोत है जिसके आधार पर हम जो है vaidik sabhyata का इतिहास पढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर समझते हैं vaidik sabhyata का जो है परिचय, पृष्ठभूमि, ठीक है। तो याद रखना हम क्या बताए, जब हम लोगों को हड़प्पा सभ्यता के बारे में ज्ञात नहीं था, हड़प्पा सभ्यता को नहीं खोज पाए थे, तब तक जो है vaidik sabhyata को ही सबसे प्राचीनतम सभ्यता मान बैठे थे। परिणाम स्वरूप क्या हुआ, जब ब्रिटिश काल के अंतर्गत जो है बड़े पैमाने पर जो है हड़प्पा सभ्यता को खोजने का काम किया गया तो पता चला vaidik sabhyata से भी एक प्राचीनतम सभ्यता है जो जो हड़प्पा सभ्यता या फिर सिंधु घाटी सभ्यता कहलाया, ठीक है। तो उनका अध्ययन हम लोग तो पिछले क्लास में कर लेते, आज हम लोग पढ़ेंगे मुख्य रूप से vaidik sabhyata. तो यहाँ तेईस सौ पचास ईस्वी लेकर सत्रह सौ पचास ईस्वी के आसपास जो समय रहा वह जो है सिंधु घाटी सभ्यता उस समय के अंतर्गत जो है फला फूला विकसित हुआ और अंततः जो है सत्रह सौ पचास ईस्वी आते आते जो है उसका पूरा पतन हो जाता है, समाप्त हो जाता है। उसके बाद जो है दो सौ वर्षों तक बीच में कोई सभ्यता नहीं होता है, पूरा शून्य रहता है भारत, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व के आसपास क्या होता है, आर्य लोग भारत आते हैं, भारत के उत्तरी भाग में, और आकर जो है एक सभ्यता का निर्माण करता है, एक सभ्यता का विकास करता है, ठीक है, जिसे हम लोग vaidik sabhyata का नाम देते हैं, ठीक है। तो याद रखना, अगर क्वेश्चन पूछा जाए vaidik sabhyata को बसाने वाले कौन थे, तो आर्य लोग थे। कौन थे? आर्य लोग, ठीक है। हम लोग जो अध्ययन करे थे, जहाँ सिंधु घाटी सभ्यता जो है एक नगरीय सभ्यता थी, जिसके अंतर्गत जो है एक सुदृढ़ प्रकार से जो है नगरों का विकास किया गया था। वहाँ का जल निकास प्रणाली उत्तम प्रकार का था, वहाँ की ईंटें, ठीक है, सड़कें, भवनों का निर्माण एक निश्चित पैमाने पर किया गया था, ठीक है। सड़कें समकोण पर काटता था जिसको ऑक्सफोर्ड सर्कस कहा जाता था। एक तरह सुसज्जित नगर था सिंधु घाटी सभ्यता का। और हम जानते हैं चूंकि सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, ठीक है, उसके विपरीत क्या होता है, vaidik sabhyata एक ग्रामीण सभ्यता होता है, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं कि आर्य लोग ही भारत आए, भारत पर आकर जो है सिंधु घाटी सभ्यता को नष्ट भ्रष्ट कर दिया। लेकिन ये मान्यता जो है ना संकुचित है, ऐसा इसलिए नहीं हो सकता है क्योंकि अगर आर्य लोग आते, आर्य लोग आकर सिंधु घाटी के निवासियों को उजाड़ता, उनको तहस नहस करता, तो उन लोगों को जो है शहरों के बारे में जानकारी होता, तो वे लोग जो है गांवों में क्यों रहने लगे, ठीक है। क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, शहरी सभ्यता थी, और वैदिक सभ्यता जो क्या हो गया, नग, ग्रामीण सभ्यता हो गया। तो इन, इन लोगों को क्या जरूरत था। वहीं हम जानते हैं सिंधु घाटी सभ्यता व्यापार प्रधान था, वहीं पर जो वैदिक सभ्यता आकर जो है कृषि प्रधान हो जाता है, इनका मुख्य काम जो है पशुचारण होता है, कृषि गौण कार्य होता है। थिंकिंग करें तो पता चलता है ना इतिहास उल्टा पुल्टा हो गया है। हम क्या जानते हैं, पहले लोग आता है, निवास करता है, धीरे धीरे जो है गांव में रहता है, फिर गांव जो है विकसित होते होते शहर का रूप धारण कर लेता है, ठीक है, क्रमिक रूप से विकास होता है। लेकिन भारतीय इतिहास का जब अध्ययन करते हैं तो पता चलता है उल्टा पुल्टा सभ्यता है। पहले सिंधु घाटी सभ्यता आ जाता है, जो है एक नगरीय सभ्यता के रूप में विकसित होता है, उसके बाद में फिर जब 200 वर्षों के बाद पतन होने के बाद, ठीक है, पतन होने के 200 वर्षों के बाद जब जो है वैदिक सभ्यता का विकास होता है तो ग्रामीण सभ्यता हो जाता है। पहले नगर में लोग रहते हैं, बाद में ग्रामीण हो जाता है। तो एक उल्टा पुल्टा क्रम जो है जानने को मिलता है। तो इसी क्रम में सजा गया इतिहास को, तो इसी क्रम में हमें पढ़ना भी है। तो मुख्य रूप से जो है वैदिक सभ्यता का बेसिक बेसिक बात सीखने की कोशिश करेंगे, उसके बाद जो है नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसका डिटेल से स्टडी करेंगे। आर्यों का जो है सामाजिक जीवन, धार्मिक जीवन, राजनीतिक जीवन, आर्थिक जीवन, सारे चीज़ का अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो चलो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो परिचय के बारे में समझ गए, यह जो है इनका विकास जो है वैदिक सभ्यता का काल अगर पूछा जाए, वैदिक सभ्यता किस काल में विकसित हुआ, तो याद रखना हड़प्पा सभ्यता के बाद का सभ्यता है, यानी कि हड़प्पा सभ्यता जो है 2350 ईस्वी के आसपास से लेकर 1750 तक इनका विकास क्रम माना जाता है सिंधु घाटी सभ्यता का। 200 वर्षों का गैप आता है। 1700 के बाद वैदिक सभ्यता कब प्रारंभ होता है, 1500 ईस्वी पूर्व में, ठीक है। और 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 600 ईस्वी पूर्व तक जो है इस काल को वैदिक काल माना जाता है, ठीक है। याद रखना कि 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 600 ईस्वी पूर्व तक जो है इन काल को वैदिक काल कहा जाता है। और वैदिक काल को दो भागों में बांट सकते हैं। कितने भागों में? दो भागों में। पहले भाग को हम लोग जो है पूर्व वैदिक काल या फिर ऋग वैदिक काल कहते हैं, और दूसरा होता है उत्तर वैदिक काल। पूर्व वैदिक काल या फिर ऋग वैदिक काल जो है 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी पूर्व तक, जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हो, ठीक है। पूर्व वैदिक काल जिसको ऋग वैदिक काल भी बोला जाता है, 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी पूर्व तक इसे ऋग्वैदिक काल या फिर पूर्व वैदिक काल कहा जाता है। पुनः 1000 ईस्वी पूर्व से लेकर 600 ईस्वी पूर्व तक जो है ना इसको उत्तर वैदिक काल कहा जाता है। और याद रखना चीजों को, इनको पूर्व वैदिक काल या फिर ऋग वैदिक काल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन समय में ऋग वेद की रचना हुई, ठीक है। 500 वर्षों में सिर्फ एक वेद की रचना होती है ऋग्वेद की, और सबसे प्राचीनतम वेद ऋग्वेद होता है। और इनका रचना जो है, रचना का काल 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी पूर्व तक माना जाता है।
तो मुख्य रूप से हम समझ लिए कि vaidik sabhyata को हम दो भागों में डिवाइड करके पढ़ सकते हैं। अगर संपूर्ण रूप से देखें vaidik sabhyata का समय, तो याद रखना चीजों को 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 600 ईस्वी पूर्व तक का जो काल है, इसका जो इतिहास है, इसे जो हम लोग क्या कहते हैं, वैदिक काल कहते हैं, vaidik sabhyata कहते हैं, ठीक है। और vaidik sabhyata को दो भागों में बांट सकते हैं। कितने भागों में? दो भागों में। पहला तुम्हारा पूर्व वैदिक काल, दूसरा उत्तर वैदिक काल। पूर्व वैदिक काल का कालक्रम क्या है? पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व से लेकर एक हजार ईस्वी पूर्व तक। और उत्तर वैदिक काल का काल क्या है? एक हजार ईस्वी पूर्व से लेकर छह सौ ईस्वी पूर्व तक। और याद रखना इसका दो नाम है, किसका? पूर्व वैदिक काल का दो नाम है। एक नाम क्या है? ऋग्वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन समय में ऋग्वेद की रचना हुई। किसकी रचना हुई? ऋग्वेद की। पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व से लेकर एक हजार ईस्वी पूर्व तक ऋग्वेद का रचना हुआ, इसलिए इसको कह देते हैं ऋग्वैदिक काल, ठीक है। सिर्फ एक वेद की रचना, ठीक है। उसके बाद जब हम लोग इसमें आगे बढ़ेंगे उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल क्या होता है? एक हजार ईस्वी पूर्व से लेकर छह सौ ईस्वी पूर्व तक का जो काल है, इसमें तीन तीन वेदों की रचना हुई, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ठीक है, याद रखना चीजों को। तो सबसे प्राचीनतम वेद ऋग्वेद, ठीक है। तो यहां तक समझ गए। अब यहां पर जो याद रखना चीजों को, वैदिक, वैदिक शब्द ना वेद से बना है, और वेद का अर्थ क्या होता है? ज्ञान। क्या होता है? ज्ञान। तो इन चीजों को याद रखना, वैदिक शब्द किससे बना है? वेद से, और वेद का अर्थ क्या होता है? ज्ञान। कभी कभी पूछ लिया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं। अगर इनकी निर्माता की बात करें, जैसा कि हम अभी बता दिए, तो vaidik sabhyata का निर्माता कौन थे? आर्य लोग थे। कौन थे? आर्य लोग, ठीक है। और आर्य लोग थे, और संस्कृत शब्द है आर्य, जिसका अर्थ होता है श्रेष्ठ। क्या होता है? श्रेष्ठ। आर्य लोगों ने अपने आप को जात्यता के आधार पर श्रेष्ठ नहीं बताया, बल्कि भाषा के आधार पर जो है अपने आप को श्रेष्ठ बताया, ठीक है, आर्यों ने, ठीक है। यहाँ तक समझ गए। अब जो है आर्य शब्द का प्रथम बार उपयोग जो है, याद रखना चीजों को, अठारह सौ तिरपन ईस्वी में मैक्स मूलर ने किया, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आर्य शब्द का सर्वप्रथम उपयोग किसने किया? मैक्स मूलर ने किया। कब किया? अठारह सौ तिरपन में। कब किया? अठारह सौ तिरपन में। और याद रखना चीजों को, भारत इतिहास में हम जानते हैं अठारह सौ तिरपन में जो है प्रथम बार भारत में रेल चलाया गया था, ठीक है, मुंबई से लेकर थाने के बीच अठारह सौ तिरपन में प्रथम बार भारत में रेल चलाया गया था, मुंबई से थाने के बीच, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अगर इनकी भाषा की बात करें तो vaidik sabhyata का भाषा था, आर्य लोगों का भाषा था संस्कृत। कौन सा था? संस्कृत, ठीक है। संस्कृत में ही वेदों की रचना हुई, वेदों का संकलन किया गया, और आर्य लोगों का यानी vaidik sabhyata का जो भाषा कौन था? संस्कृत, ठीक है। तो यहाँ तक समझ गए पृष्ठभूमि के रूप में। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं मूल निवास की तरफ। तो मूल निवास के बारे में याद रखना, अभी बहुत सारा इतिहासकार जो है एक मत नहीं है। याद रखना चीजों को, अगर मूल निवास यानी कि आर्य लोग कहाँ से भारत आए, इनका मूल निवास स्थान कहाँ था, कहाँ से आए थे भारत, ठीक है। पता है भारत के उत्तरी भागों में आकर इन्होंने सभ्यता का विकास किया था। किन भागों में? उत्तरी भागों में, ठीक है। और कहाँ से आया था, तो इनको लेकर जो है बहुत सारे इतिहासकार एक मत नहीं है, मतभेद है। तो मैक्समूलर है पहला, मैक्समूलर के द्वारा बताया गया कि इनका मूल निवास स्थान ना मध्य एशिया था। कहाँ था? मध्य एशिया, ठीक है, कहाँ था? मध्य एशिया। तो ये सर्वाधिक मान्यता प्राप्त मत है कि मैक्समूलर को जो है बहुत सारे इतिहासकार इसको सप, सपोर्ट करते हैं, इसको समर्थन करते हैं। कौन सा? मध्य एशिया। तो अगर ऑब्जेक्टिव में पूछ लिया जाए कि आर्य लोगों का मूल निवास स्थान कहाँ था? मध्य एशिया। कहाँ था? मध्य एशिया। इसके अलावा जो भी क्वेश्चन बन सकता है, एक और था संपूर्णानंद, ठीक है, संपूर्णानंद के द्वारा बताया गया अल्पास पर्वत है ना यूरेशिया के आसपास, और ये दोनों दोनों सटे हुए क्षेत्र हैं, ठीक है, तो ये मान्यता ज्यादा प्राप्त है मैक्समूलर के द्वारा जो दिया गया मध्य एशिया। हालांकि संपूर्णानंद का भी विचार याद रखना जरूरी है, अल्पास पर्वत जो होता है यूरेशिया के आसपास, यही इसका जो है मूल निवास स्थान बताया किसने? संपूर्णानंद। हालांकि मध्य एशिया और यूरेशिया दोनों नजदीक में थे, आसपास में थे, तो दोनों का एक तरह का मान्यता, दोनों का एक तरह का विचार माना जा सकता है। अब एक है कुछ भारतीय इतिहासकार भी हुए जिन्होंने अपना अपना मत दिया, जिसके बारे में पूछा जा सकता है। तो एक है बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, इन्होंने बताया कि आर्कटिक, ठीक है, आर्कटिक यानी उत्तरी ध्रुव, अगर ऐसे ग्लोब को देखें तो ऊपर में जो है इसको उत्तरी ध्रुव बोला जाता है, तो इधर आर्कटिक है, ठीक है, और कहा गया कि यही इनका मूल निवास स्थान था। किनके द्वारा बताया गया? बाल गंगाधर तिलक के अनुसार, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, एक है दयानंद सरस्वती, जो कि भारतीय समाज सुधारक हुआ, ठीक है, बहुत बड़ा समाज सुधारक हुआ दयानंद सरस्वती। इनके द्वारा बताया गया यह तिब्बत से आया था। कहाँ से आया था? तिब्बत से। तो अगर निचोड़ के रूप में याद रखें तो सभी के बारे में याद रखना जरूरी है, ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है, कह देगा कि बाल गंगाधर तिलक के अनुसार, ठीक है, आर्य लोग कहाँ के रहने वाले थे? तो उत्तरी ध्रुव, ठीक है, आर्कटिक का। उसके बाद और क्वेश्चन पूछ सकता है कि दयानंद सरस्वती के द्वारा जो है आर्यों का मूल निवास स्थान कहाँ बताया गया है? तिब्बत। कहाँ बताया गया है? तिब्बत। लेकिन सर्वाधिक मान्यता प्राप्त कहाँ है? मध्य एशिया, ठीक है। अगर निचोड़ के रूप में याद रखें, ठीक है, कि आर्य लोग कहाँ से भारत आए थे तो मध्य एशिया, ठीक, मध्य एशिया से। और मध्य एशिया से जो है आर्य लोग भारत आए थे, इन मत को, ठीक है, किसके द्वारा दिया गया? मैक्स मूलर के द्वारा। और इसी मत को ज्यादातर विद्वान जो है इसी मत से सहमत हैं। यहाँ तक क्लियर? तो इन सारे चीज को हम लोग समझ गए। अब हम लोग जाएंगे स्रोत की तरफ, स्रोत का अध्ययन करेंगे, पुरातात्विक स्रोत, साहित्यिक स्रोत, ठीक है। उससे पहले जो एक बार री कर दे रहे हैं सारी चीज को, तो सबसे पहले याद रखना चीजों को, vaidik sabhyata का अगर बैकग्राउंड के रूप में समझें तो vaidik sabhyata का विकास, ठीक है, 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 600 ईस्वी पूर्व के बीच में होता है। और इनको दो भागों में हम बांट सकते हैं, एक पूर्व वैदिक काल, दूसरा उत्तर वैदिक काल। पूर्व वैदिक काल का समय है 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी पूर्व तक, और उत्तर वैदिक काल है उत्तर 1000 से लेकर 600 ईस्वी पूर्व तक, ठीक है। और याद रखना चीजों को, पूर्व वैदिक काल को ऋग वैदिक काल भी कहा जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इन समय में मात्र एक वेद, सबसे प्राचीनतम वेद ॠग्वेद की रचना हुई थी, इसलिए इसे ऋग्वैदिक काल भी कहा जाता है। कब से कब तक क्वेश्चन पूछ सकता है, ऋग्वैदिक काल कहाँ से कहाँ तक है? पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व से लेकर एक हजार ईस्वी पूर्व तक। यहाँ तक समझ गए। उत्तर वैदिक काल समझ गए कब से कब तक? एक हजार से लेकर छह सौ ईस्वी पूर्व तक। और इन समय में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन वेदों की रचना हुई। कौन कौन सा? एक सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। ठीक है, तो कुल कितने वेद हो गए? चार। सबसे प्राचीनतम ऋग्वेद। ठीक है, ऋग्वेद की रचना कब से कब तक हुई? पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व से लेकर एक हजार ईस्वी पूर्व तक। और तीन वेदों की रचना सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, इनका रचना कब हुआ? एक हजार से लेकर छह सौ ईस्वी पूर्व तक। ठीक है, यहाँ तक समझ गए। और मुख्य मुख्य बातों को देख लिए तो इनका निर्माता कौन था? आर्य लोग थे। ठीक है, और वैदिक शब्द वेद से बना, जिसका अर्थ क्या होता है? ज्ञान। आर्य शब्द का प्रथम बार उपयोग जो है मैक्स मुलर ने किया था, कब किया? अठारह सौ तिरपन में। उसके बाद जाने कि आर्य लोगों का जो है प्रमुख भाषा क्या था, उनका भाषा था संस्कृत। यहाँ तक समझ गए। और इसका जो है मूल निवास स्थान के बारे में भी समझे। अब हम लोग बढ़ते हैं इनकी जानकारी की तरफ, यानी vaidik sabhyata का जो अध्ययन करते हैं इनका स्रोत क्या है। तो स्रोत याद रखना, इनमें दोनों स्रोत है, एक साहित्यिक स्रोत, पुरातात्विक स्रोत, दोनों प्रकार का स्रोत है। पुरातात्विक स्रोत है और साथ ही साथ साहित्यिक। और साहित्यिक स्रोत को पढ़ा भी गया है, क्योंकि हम जानते हैं वेद का तो अध्ययन भी करते हैं। ठीक है, चारों वेदों का जो ज्ञाता होता है उसको चतुर्वेदी कहा जाता है। जो तीन वेदों का अध्ययन किया हुआ होता है उसे त्रिवेदी कहा जाता है। जो दो वेदों का अध्ययन करता है उसे द्विवेदी कहा जाता है। ठीक है, तो चारों वेदों को पढ़ा जाता है। तो इन सब चीजों को समझेंगे। तो पुरातात्विक स्रोत को पहले समझ लेंगे, उसके बाद जाएंगे साहित्यिक स्रोत की तरफ। तो पुरातात्विक स्रोत के बारे में याद रखना, एक बोगज कोई अभिलेख है, ठीक है, बोगज कोई अभिलेख, ठीक है, चौदह सौ बीसी के आसपास का है, ठीक। और इसमें जो है इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य, ठीक है, चार चार ऋग्वैदिक कालीन देवताओं का उल्लेख मिलता है। तो याद रखना चीजों को, कहीं ना कहीं जो है इससे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बोगज कोई अभिलेख में किन किन देवताओं का चर्चा है। ये सब भारतीय देव देवता हुआ, ठीक है, ऋग्वैदिक कालीन देवता है। इनका प्रमाण हमें कहाँ से मिलता है? बोगज कोई अभिलेख से, ठीक है। कब का है? चौदह सौ बीसी के आसपास का। हालांकि हम जानते हैं vaidik sabhyata जो है पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व से ही प्रारंभ हो गया है, तो एक सौ वर्ष के बाद चौदह सौ बीसी का है, ठीक है, चौदह सौ ईस्वी पूर्व का है। कौन सा अभिलेख? बोगज कोई अभिलेख। इनमें जो है ऋग्वैदिक कालीन चार देवताओं का उल्लेख मिलता है। कौन कौन सा? इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य। कभी कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बोगज कोई अभिलेख में किन किन देवताओं का वर्णन है, किन किन देवताओं का उल्लेख है, कौन कौन सा याद रखना है? इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य। इस that clear? आगे बढ़ते हैं। पूर्व वैदिक काल में जो है कुछ पुरातात्विक स्रोत के रूप में जो हमें कुछ बर्तन मृदभांड प्राप्त हुए हैं, ठीक है। तो पूर्व वैदिक काल का जो मृदभांड प्राप्त हुआ है उसे जो है गैरिक मृदभांड कहा जाता है, ठीक है। और उत्तर वैदिक काल से जो चित हमें मृदभांड प्राप्त हुआ है उसको कहा जाता है चित्रित धूसर मृदभांड। कौन सा? चित्रित धूसर मृदभांड, ठीक है, याद रखना चीजों को।
तो पूर्व वैदिक काल का जो हमें मृदभांड मिला है, यानी कि कब से कब तक का मिला है, 1500 से लेकर 1000 ईस्वी पूर्व तक के बीच का जो मृदभांड है उसको क्या कहते हैं? गैरिक मृदभांड। उसके बाद 1000 से लेकर 600 ईस्वी पूर्व तक, यानी कि उत्तर वैदिक काल के अंतर्गत जो मृदभांड मिले हैं उसको क्या कहते हैं? चित्रित धूसर मृदभांड। Is it clear? अब हम लोग जो है पुरातात्विक स्रोत के रूप में इतना ही याद रखना। अब हम लोग जाएंगे साहित्यिक साहित्यिक स्रोत की तरफ, ठीक है। तो पुरातात्विक स्रोतों में हम लोग मुख्य रूप से समझे, एक अभिलेख है बोगज कोई अभिलेख जो 1400 ईसा पूर्व का है। इसमें जो है चार ऋग्वैदिक कालीन देवताओं का उल्लेख है, इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य, ठीक है। अब इसके अलावे जो है पूर्व वैदिक काल में जो है मृदभांड प्राप्त हुए हैं उसे गैरिक मृदभांड कहा जाता है, और उत्तर वैदिक काल में जो हमें मृदभांड प्राप्त हुए हैं उसे चित्रित धूसर मृदभांड। Is it clear? अब हम लोग बढ़ते हैं साहित्यिक स्रोत की तरफ। तो साहित्यिक स्रोत, साहित्य क्या होता है? ग्रंथ, किताब। हम जानते हैं वैदिक काल में कितने ग्रंथों की रचना हुई? चार। चार ग्रंथों को हम क्या कहते हैं? वेद कहते हैं। क्या कहते हैं? वेद। सबसे प्राचीनतम ऋग्वेद, उसके बाद जो है तीन वेदों की रचना हुई बाद में, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। तो सभी चीज का इससे जो भी संबंधित क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सारी चीज को समझेंगे। तो सबसे पहले जो है ऋग्वेद का अध्ययन करते हैं। चूंकि हम जानते हैं सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा? ऋग्वेद। इसका रचना काल क्या है? 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी पूर्व तक, ठीक है। तो सबसे पहले ऋग्वेद से संबंधित चीजों को देख लेते हैं। तो पहला जो है याद रखना, यह जो सबसे प्राचीनतम वेद है, ऋग्वेद क्या है? सबसे प्राचीनतम वेद है। हालांकि इसका संकलन करता, सभी चीजों को जमा करने वाला संकलन करता जो है दो व्यक्ति हैं। कौन कौन सा? कृष्ण द्वैपायन और वेद व्यास। याद रखना ऋग्वेद को जो है संकलन करने का श्रेय किसे किसे जाता है, यानी कि ऋग्वेद को संकलन करने का काम किसने किसने किया था? दो व्यक्तियों ने, एक कृष्ण द्वैपायन, दूसरा वेद व्यास। यहाँ तो समझ गए। और जानते हो ऋग्वेद में ना 10 मंडल और 1028 सूक्त हैं। यहाँ मंडल का आशय अध्याय से है, चैप्टर से है। तो ऋग्वेद में किसने कितने चैप्टर हैं? 10 चैप्टर हैं, 10 अध्याय हैं। और कितने सूक्त हैं? 1028। सूक्त का मतलब मंत्र, क्या हो गया? मंत्र या फिर श्लोक। तो कितने मंत्र हैं, कितने श्लोक हैं? 1028। और कितने मंडलों में विभक्त है? 10 मंडलों में। क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? 10। मंडल का मतलब अध्याय, चैप्टर। कितना चैप्टर? 10। अगर क्वेश्चन पूछ ले ऋग्वेद में कितने मंत्र हैं, कितने श्लोक हैं? 1028। या अगर क्वेश्चन पूछ ले ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं? 1028। सूक्त बोलो या मंत्र बोलो या फिर श्लोक बोलो, बात एक ही है। अब आगे बढ़ते हैं। जानते हो इनमें से जो है पहला मंडल और दसवां मंडल, that means पहला अध्याय और दसवां अध्याय दोनों को बाद में जोड़ा गया है। तो यहाँ पर लिखा गया प्रथम और दसवां मंडल जो है नया है, ठीक है। प्रथम और दसवां मंडल क्या है? नया है, यानी कि बाद में जोड़ा गया है, ठीक। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट मंडल है, कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पूछा भी जाता है, ठीक है। तो पहला यहाँ पर देखो तृतीय मंडल, यानी कि तीसरा अध्याय में ना गायत्री मंत्र का चर्चा, किसका चर्चा है? गायत्री मंत्र। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है गायत्री मंत्र का चर्चा किस वेद में है? तो ऋग्वेद में, ठीक है, याद रखना चीजों को।
ऑप्शन डाल देगा, क्वेश्चन पूछेगा गायत्री मंत्र का चर्चा जो है, गायत्री मंत्र किस वेद में है, ऐसे नॉर्मली क्वेश्चन पूछेगा, गायत्री मंत्र किस वेद में है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ऑप्शन डालेगा। तो याद रखना चीजों को, गायत्री मंत्र किस वेद में है, ऋग्वेद में। किस वेद में? ऋग्वेद में। यहाँ से समझ गए। और अगर ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, गायत्री मंत्र जो है ना किस अध्याय में है, किस मंडल में है, तीसरे मंडल में। किस, किस, किस मंडल में? तीसरे मंडल में। और इस गायत्री मंत्र को जो है लिखने वाला कौन है? विश्वामित्र है। कौन है? विश्वामित्र। तो यहां से चार पांच क्वेश्चन, गायत्री मंत्र का चर्चा किस वेद में? ऋग्वेद में। किस मंडल में? तीसरे मंडल में। इसका लेखक कौन? विश्वामित्र। Is that clear? अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक है सातवां मंडल, एक इंपॉर्टेंट मंडल है सातवां। इसके अंतर्गत जो है दसराज युद्ध है, यानी दस शासकों का युद्ध का चर्चा है, ठीक है। उसके बाद है नौवां मंडल, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नौवां मंडल में जो है सोम देवता का चर्चा है। किसका चर्चा है? तो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ऋग्वेद के किस मंडल में, किस अध्याय में सोम देवता का उल्लेख किस मंडल में है? नौवां मंडल में। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मंडल जो है दसवां मंडल है। और दसवां मंडल में ही याद रखना चीजों को, वर्ण व्यवस्था का प्रथम बार उल्लेख का अगर मिलता है तो दसवां मंडल में। यहां तक हम लोग समझ गए। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे सामवेद की तरफ। इधर थोड़ा शॉर्ट शॉर्ट में संक्षिप्त संक्षिप्त बातों में लिखा गया, लेकिन इसको थोड़ा सा जो है ऋग्वेद को फिर से रिकर देते हैं। तो ऋग्वेद को याद रखना, ऋग्वेद का जो है समय क्या है, पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व से लेकर एक हजार ईस्वी पूर्व तक। और यह सबसे प्राचीनतम वेद है। कौन सा वेद है? सबसे प्राचीनतम। हालांकि कितने वेद हुए हैं? चार, ठीक है। तो सबसे प्राचीनतम वेद हो गए। और इसके संकलन करता ना दो व्यक्ति के द्वारा किया जाता है इसका संकलन, एक है कृष्ण द्वैपायन, दूसरा वेद व्यास। यहाँ तक समझ गए। अब इसमें ना दस मंडल यानी दस अध्याय है और दस सौ अट्ठाईस सूक्त यानी कि मंत्र या फिर श्लोक है, ठीक है। कितने श्लोक कितने मंत्र हैं? दस सौ अट्ठाईस। यहाँ तक समझ गए। अब जो है इसमें याद रखना है प्रथम और दसवां मंडल, प्रथम और दसवां यानी कि प्रथम और पहला और दसवां अध्याय जो है बाद में जो आ गया है, याद रखना नवीनतम है। उसके बाद तीसरे मंडल में जो है किसका चर्चा है? गायत्री मंत्र का। किसका चर्चा है? गायत्री मंत्र। और गायत्री मंत्र किसके द्वारा लिखा गया है? विश्वामित्र के द्वारा। किसके द्वारा? विश्वामित्र। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। सातवां मंडल में दस राज युद्ध का चर्चा है। किसका चर्चा है? दस दस शासकों का युद्ध है, ठीक है। उसके बाद जो है नौवें मंडल में जो है सोम देवता का उल्लेख। किसका उल्लेख है? सोम देवता। और दसवां मंडल याद रखना, दसवें मंडल में ना वर्ण व्यवस्था। कौन सा व्यवस्था? भारत में जो है प्राचीन काल में चार जो वर्ण था, कौन कौन सा? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, उनका उल्लेख जो है दसवें मंडल में है, यानी कि ऋग्वेद के दसवें मंडल में, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं सामवेद। सामवेद, इसके बारे में याद रखना। सामवेद को संगीत का वेद कहा जाता है। कैसा वेद कहा जाता है? संगीत का वेद, ठीक है। इसमें प्रथम बार सात स्वरों का उल्लेख हुआ है, पहली बार। तो याद रखना चीजों को, संगीत का जन्मदाता सामवेद को माना जाता है। किसको माना जाता है?
सामवेद को। अब याद रखना चीजों को, सामवेद क्या पूरा नवीनतम था? नहीं, बल्कि ऋग्वेद में जिन मंत्रों को गाया जा सकता था, जिन श्लोकों को गाया जा सकता था, उन्हीं उन्हीं श्लोकों को चुन चुनकर जो है सामवेद में स्थापित किया गया। ठीक है, याद रखना चीजों को। चूंकि हम जानते हैं ऋग्वेद में दस सौ अट्ठाईस सूक्त है, इन दस सौ अट्ठाईस सूक्तों में से जिन सूक्तों को गाया जा सकता था उन सभी श्लोकों को, उन सभी सूत्रों को, उन सभी मंत्रों को जो है किसमें? सामवेद में संकलित किया गया। कहाँ संकलित किया गया? सामवेद में। और एक तरह से एक वेद का ग्रहण, सॉरी, एक वेद का रूप धारण कर लिया, जिसको हम लोग क्या कहें? सामवेद। और सामवेद को संगीत का वेद कहते हैं। किसका वेद कहते हैं? संगीत। और इसमें ही प्रथम बार संगीत का जो सात स्वर होता है, कौन सा? सा रे ग म प ध नी, उसके बाद फिर से सा आता है, तो यानी सात स्वर जो है इनका उल्लेख कहाँ है? सामवेद में। यहाँ तक समझ गया? सामवेद के बारे में सिंपली क्लियर हो गया तुम लोग। इसे संगीत का वेद कहा जाता है। इसमें जो है संगीत का सात स्वर सा रे ग म प ध नी, इनका उल्लेख जो है किसमें है? सामवेद में। क्लियर। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं यजुर्वेद। यजुर्वेद के बारे में याद रखना, इसमें ना यज्ञ के विधियों का वर्णन है, सिंपली याद रखना, ठीक है। यजुर्वेद में क्या चर्चा है? यज्ञ के विधियों का, हवन संबंधी जो है, हवन संबंधी, हवन जैसे यज्ञ होता है तो उसके बाद हवन होता है ना, समाप्ति के बाद इसे मंत्र डालता है, उसमें कुछ से कुछ डालता है, आग जलते हुए होता है, ठीक है। जैसा तुम लोग पूजा पाठ में देखा होगा कि मूर्ति का स्थापना है, पूजा पाठ होता है तो एक आग जलता है, बीच में कुछ से कुछ डालता है और आग धधकता है। तो इसमें जो है यजुर्वेद में यज्ञ संबंधी नियम विधान है, उसके बाद जो है हवन संबंधी नियम है, यही सब चीज के बारे में यजुर्वेद में है, ठीक है। याद रखना चीजों को। क्वेश्चन पूछा जा सकता है किन वेद में यज्ञ के विधियों का चर्चा है? यजुर्वेद में। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अथर्ववेद। अथर्ववेद के बारे में याद रखना, इसे तन, इसके अंतर्गत जो है ना सामाजिक मुद्दा यानी कि तंत्र मंत्र जादू टोना आयुर्वेदिक औषधि सबका चर्चा है। किसमें? अथर्ववेद में, ठीक है। समझ में आया? अथर्ववेद में क्या है? जादू टोना तंत्र मंत्र औषधि जितना भी आयुर्वेदिक औषधि है, जड़ी बूटी वाला सब, ठीक है, इसके अंतर्गत है, ठीक है, अर्थ अर्थवेद में, सॉरी अथर्ववेद में। अब याद रखना चीजों को, यहां से एक डाटा है, याद रखना चीजों को, वेद, वेद के बाद उपवेद और अध्येता, वेद का ही उपवेद है और साथ ही साथ इन वेद को गाने वाला को क्या कहा जाता था, चारों वेद को अलग अलग गाने वाले को अलग अलग नाम दिया गया, इसको याद रखना चीजों को। तो पहला जो ऋग्वेद है, इसका उपवेद कौन सा है? आयुर्वेद है। कौन सा है? आयुर्वेद है। और ऋग्वेद को गाने वाला क्या कहलाता है? होत्री कहलाता है। क्या कहलाता है? होत्री। कौन कहलाता है? तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जो ऋग्वेद को गाते हैं उनको क्या कहा जाता है? होत्री। और ऋग्वेद का उपवेद क्या है? आयुर्वेद, ठीक है। उसके बाद अगला बढ़ते हैं सामवेद की तरफ। सामवेद के बारे में याद रखना, इसका उपवेद क्या है? गंधर्ववेद। कौन सा वेद है? गंधर्ववेद। और सामवेद को गाने वाला यानी अध्येता क्या कहलाते हैं? उद्गाता। क्या कहलाते हैं? उद्गाता। और अगला जो है यजुर्वेद, यजुर्वेद का उपवेद है धनुर्वेद। कौन सा है? धनुर्वेद। और इसको जो गाने वाला होता है उसको कहा जाता है अधर्यु। क्या कहलाता है? अधर्यु। उसके बाद जो अथर्ववेद, अथर्ववेद का उपवेद है शिल्पवेद। क्या है? शिल्पवेद। और इसको जो गाने वाला होता है किसको? अथर्ववेद को, उसको क्या कहा जाता है? ब्रह्मा। क्या कहा जाता है? ब्रह्मा। तो यह ऑब्जेक्टिव पूछ लिया जाता है। इन वेद के बारे में पूछा जाएगा उपवेद और इनको गाने वाले के बारे में, ठीक है। तो याद रखना चीजों को। ऋग्वेद का आयुर्वेद हो गया उपवेद, और गाने वाला क्या हो गया? होत्री। सामवेद का उपवेद क्या हो गया? गंधर्ववेद, इसको गाने वाला उद्गाता। यजुर्वेद हो गया, इसका उपवेद क्या है? धनुर्वेद, इसको गाने वाला अथर्यु। उसके बाद जो अथर्ववेद, इसका उपवेद क्या है? शिल्पवेद, इसको गाने वाला ब्रह्मा। यहाँ तक समझ गए? तो चारों वेदों के बारे में क्या क्या याद रहा? तो ये तुम्हारा हो गया फर्स्ट क्लास था vaidik sabhyata. इसके अलावा हम लोग पढ़ेंगे अब डिटेल से आगे।